मैं मुहम्मद आजमल हाग इंडियन अर्मी का एक सर्विसमन हूँ मैं 13 सेप्टमबर 1986 में इंडियन अर्मी में जोन किया था और पिछला 30 सेप्टमबर 2006 को रिटेयर हूँ इसी 30 साल के तोरण मैंने बहुत सारे कोठीन से कोठीन एलाका में सर्विस किया और देश के शवा किया तो नोटिस में ऐसे लिखा है जे कमरुप जिला के अरोखियों अधिस्शक्ष ने आफ 1971 के बाद में इलीगल हिसाब से उड़ोट डॉकुमेंट आपने आसम में प्रुवेश किया तो आगर आपके पास कोई बैलिड डॉकुमेंट है तो 9 सेप्टेंबर को आप अदलत में हजिर होके आपका डॉटफुल फरेंडर के बारे में प्रूब किजिए नहीं तो केस एक तरह पसलेंगे तो 9 सेप्टेंबर तो बिद गिया फिर दुबारा जो मेरे पास डेट लिका है उसमें रिफिक्स डेट ऑन 13 अक्टोबर 2017 तो यह सुनकर के मैं बहुत शॉक हूँ मैं बहुत दुखी हूँ और मैं अंदर से जैसे की लगा है तूड़ गिया हूँ क्योंकि एक तीस साल लंबा एक टिनूर होता है मैं एज जुनियर कमिशन अवसार मैं आर्मी से रिट्यार हूँ तो बहुत एक अच्छा काम किया तो भी मे सब्सक्राइब तो मेरे को एपड़कुलाम साब के साडेशन पत्र भी है जिन्होंने मेरे को एज जुनियर कमिशन अवसारीन इंडियन आर्मी नेक्ति दिया है तो उसे पर से महुत मैं खुद था अपना सर्विस के दुरान में बहुत प्राउड था तक कि मैं देश का सब कर पाया लेकिन इसी इंसिदेंस ने मेरे को बहुत दुखी किया है तो एनिहाओ मैं कोट में जाओंगा 13 अक्टोबर को और मैंने सबकुस प्रूफ एविडेंस कोट में दाखिल करेंगे तो आशा करता हूँ जो मारा ओनारेबूल कोट हमको बरी करेंगे